हाइ फ्रेंज गूद्मानिंग देख आज की वी सुबह हो गई है और आज सुबह से बंटाए कांदे पोए तक मैंने पोह बिजा के लागी दरा आलु कट कर रही हूं को अभी और मैंने गयस पर जो कांदा मेत्टी को डाल करें इसके बाद इसके अलू बैड करतेंगे और इस लिट दम बन गया और बहुत अच्छा और टेस्ट्री भी लगता है यह सुवे ब्रेकवाश में नर्वन भी चाई के साथ है तो मेरा पोहा देखने यहां पर रेडी हो गया है है तो नष्णा हो चुका अभी को बन गया है फिर खाएंगे घंगे खाने के बाद देखते और अभी मैं खाने के तk्योणे की त्यारी हूं अब बना रहे रहे हैं नंग में पखानारी नेके में छोड़े की भाजियो और बोमच्पार्स नहीं आल भी मेंणे था अपने से भिंडी बाद में चलाएंगे तो तो मेरी दर भिंडी की भाजी बन लिए आज खाने के लिए दाल चावल बनके रही हो चुका है अभी भाजी बन दिये अब इसके बाद मैं बोमिल फ्राइए करूंगी तो देखना उनकों सिंपल तरीके से कैसे हो तो यह मेरा बोम समक लाल मिर्ची हल्दी लिम्बू और थोड़ा सा मैंने मच्छी मसाला हल्का सा रखी तो यह देखो समसाले को मिक्स करूंगे अभी मसाले के अंदर मैं एट करूंगी तो मोमिल जो था मेरा स्वाच्छे से मैं रखोंगे बाद में इसको आटे में फ्राइए करूंगी सोसे नहीं यह थानियों अब सिछ पालाइंने जोब तो यह देखो आटा यह नौर्मल यह चाहिए बस ति आटे में एक एक ऐसा डिप करेंगे ऐसको क्यों हाइं कि राख चाहिए क्रिष्पी और कड़क होने लिए मेरी बोमील देखो फटराय होने स्टार्ट हो गई यह अब SS बोम new का सीज़न आया तो बोमील स्टराइं घ्र बेच्थ आघक मेरी भूमील हो गई और अभी शाम के नाश्टे में आजाया संपोसा और चाय भी करेंगे करने के बाद सिर्टल का देखते क्या वीडियो रहेगा कुछ रहेगा तो बनाती है पंजाबी समोसा हम लोग खास खरीद के लाए खानी के लाए नाश्य में बहुत दिन के बाद तो देखो मेरे वीडियो देखो मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब और शेयर करना अलाहाफिस